जी भी हैं और एक प्लेटफॉर्म भी प्रोवाइड करते हैं हमारे ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स के लिए। तो Crude oil को Options के जरिए भी किस तरह से ट्रेड करने की एक वे आउट है
देखिए
राइटर्स के लिए, बायर्स के लिए?
ओके देखिए उससे पहले मैं थोड़ा सा एक कॉन्टेक्स्ट पुट करना चाहूँगा।
Sure
जैसा आपने पूछा विश्व मोहन जी की crude oil, नेचुरल गैस, इसमें वॉल्यूम्स बहुत बढ़े हैं। देखिए बढ़ने का एक रीज़न है, पूरे कोविड के समय में सबसे ज़्यादा चर्चा में Crude और एनजी ही रहा है। चाहे आप Crude पहली बार हिस्ट्री में नेगेटिव में ट्रेड किया, उसके बाद सारे इन्वेस्टर्स जो फाइनेंशियल मार्केट से जुड़े हैं ग्लोबली, सबका ध्यान Crude पे गया कि Crude में आखिर हो क्या रहा है। नेचुरल गैस में भी हम लोगों ने देखा रशिया यूक्रेन वॉर के बाद लाइफ टाइम हाई पे नेचुरल गैस प्राइसेस चले गए।
correct,
तो उसका कारण जानने के लिए जो इक्विटी मार्केट को ट्रैक करते थे, बॉन्ड मार्केट को ट्रैक करते थे, उनका भी एक अटेंशन एनर्जी प्राइसेस पे आया, जिसके कारण हम लोगों ने देखा कि पार्टिसिपेशन ग्रो हुआ है।
true,
आज एक कोई रिटेल ट्रेडर है जिसका इक्विटी में होल्डिंग है, उसे भी अब ये जानना जरूरी रहता है कि Crude में मूवमेंट क्या हो रहा है, रीजन क्या है।
hundred percent. कितने सारे सेक्टर्स हैं, आप कैसे oil, पेंट्स और इन सबको छोड़ सकते हैं।
बिल्कुल एग्जैक्टली। सो आपका पोर्टफोलियो में एनर्जी प्राइसेस, पोर्टफोलियो किस तरह से डिज़ाइन करना है, उसमें एनर्जी प्राइसेस बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है।
करेक्ट,
सो, उसके कारण हम लोगों ने देखा है पार्टिसिपेशन बहुत बढ़ा है और थैंक्स टू एमसीएक्स और बाकी एक्सचेंजेस जिन्होंने कैश सेटल कॉन्ट्रैक्ट लॉन्च किया, तो जिसमें वो कॉम्प्लिकेशंस, इसमें डिलीवरी लेना है, डिलीवरी के प्रोसेस क्या है, उससे लोग दूर हैं।
ओके।
वो समझते हैं कि जिस तरह से मैं इक्विटी इंडेक्स ट्रेड कर रहा हूँ उसी तरह से एनर्जी और Crude है, तो यहाँ पे कैश सेटल्ड है, मुझे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो वो एक रीज़न है। जहाँ तक हम लोगों ने रिटेल पार्टिसिपेशन देखा है हमारे धन प्लेटफॉर्म पे, ये ज़्यादातर वही लोग हैं जो इक्विटी समझते हैं, इक्विटी ऑप्शन समझते हैं, वही यहाँ पे आए हैं। और उनका ट्रेड करने का पैटर्न अलग है क्योंकि वो वाटर टेस्ट करना चाहते हैं तो छोटे कॉन्ट्रैक्ट्स के साथ आते हैं। तो छोटे कॉन्ट्रैक्ट, छोटे ट्रेडर्स के लिए Options बहुत बड़ा एक अच्छा माध्यम बन रहा है। जहाँ तक Options में ट्रेडिंग की बात है, अगेन देखिए बहुत सतर्कता रखने की ज़रूरत है, बहुत सारी चीज़ें समझने की ज़रूरत है। आप अगर ऑप्शन बायर हैं तो ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप हमेशा ही प्रॉफिट करें, तो आपको कॉन्ट्रैक्ट समझना ज़रूरी है। जैसा रमेश ने बताया, जो फैक्टर्स हैं वो फैक्टर्स पे ध्यान देना ज़रूरी है। अगर आप उस चीज़ को फॉलो करें और बहुत डिसिप्लिन के साथ ट्रेड करें तो आप एनर्जी भी नहीं बाकी Options कॉन्ट्रैक्ट में भी जो आपका एंड गोल है अच्छा मुनाफा कमाना, वो ज़रूर कमा सकते हैं।
ओके, बिल्कुल, हम कोशिश।